दोस्तों नमस्कार, Magadh university today important news में आप सबका स्वागत है। आज की यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण और ख़ास होने वाला, हम बात करेंगे, डिस्कस करेंगे पार्ट वन एंड पार्ट टू को रिजल्ट को लेकर के। तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे यूजी पार्ट वन सेशन 2019 से 22 के विद्यार्थी हैं या फिर सेशन आपका अठारह से इक्कीस पार्ट टू के विद्यार्थी हैं, आप सभी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे अपना रिजल्ट को लेकर के। इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा, चर्चाएं किए जाएंगे। जैसा कि स्क्रीन पर मैंने मेंशन भी किया कि विश्वविद्यालय प्रशासन अब एक भी दिन देर नहीं करेगा, जल्द प्रकाशित करेगा रिजल्ट। क्या यूनिवर्सिटी बार बार अपनी बातों से मुखर जाएगा या फिर अपनी बातों पर कायम रहेगा? इन तमाम मुद्दों को लेकर के इस वीडियो में बातें होगी, डिस्कस होगा, तो लास्ट तक बने रहे। चैनल पर पहली बार है दोस्त सब्सक्राइब करके रखिएगा, पहले से सब्सक्राइब कर चुके हैं तो आपको तहे दिल से धन्यवाद। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आज की अपडेट में। तो जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं पेपर कटिंग को हम लगा चुके हैं और कल के दिन, कल के डेट में आप लोग प्रदर्शन में शामिल हुए थे, उन तमाम स्टूडेंटों के लिए तहे दिल से धन्यवाद। आप सभी के प्रभाव की वजह से यूनिवर्सिटी दबाव में आ चुका है और यूनिवर्सिटी ने साफ तौर पे घोषणा किया है कि विश्वविद्यालय की संपत्ति को क्षतिपूर्ति ना करें। आप सभी स्टूडेंट पार्ट वन व पार्ट टू के विद्यार्थी हैं तो उनका रिजल्ट जल्द से जल्द प्रकाशित किया जाएगा। लेकिन बात यहाँ पे पार्ट वन व पार्ट टू की नहीं हो जाती है, क्योंकि मगध विश्वविद्यालय में सिर्फ पार्ट वन व पार्ट टू के विद्यार्थी नहीं, और भी लोग यहाँ पे हैं, पीजी के हैं, बीएड के हैं और भी तमाम स्टूडेंट यहाँ पे मौजूद हैं मगध विश्वविद्यालय में। तो उन तमाम स्टूडेंट लोग परेशान हैं रिजल्ट को लेकर के। तो जैसा कि हम इसे थोड़ा सा जूम कर लेते हैं और बारी बारी से हर एक अपडेट को हम डिस्कस करेंगे, आपको लास्ट तक बने रहने की आवश्यकता है। जैसे कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मगध विश्वविद्यालय के द्वारा से कहा जा रहा है शैक्षणिक सेशन दो हज़ार अठारह से इक्कीस वह शैक्षणिक सेशन उन्नीस से बाईस का मामला परीक्षार्थियों को उसके लिए यहाँ पे ठोस देख सकते हैं, परीक्षार्थियों को दिया आश्वासन। तो दोस्तों आश्वासन तो बार बार दिया जा ही रहा है यूनिवर्सिटी के द्वारा से, कई एक बार नोटिफिकेशन के माध्यम से एंड पेपर के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से दिया जा रहा है। क्या उस बातों को यूनिवर्सिटी पालन कर पाएगा या नहीं, ये देखने वाली बातें हो जाती है। हम बात कर रहे हैं रिजल्ट को लेकर के। तो जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मगध विश्वविद्यालय के कॉलेजों में शैक्षणिक सत्र अठारह से इक्कीस व उन्नीस से बाईस के स्नातक पार्ट वन व पार्ट टू के विद्यार्थी परीक्षा फल को इंतजार कर रहे हैं कि उनका जल्द से जल्द आ जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे यूनिवर्सिटी के द्वारा से ठोस आश्वासन लिखित रूप में जारी किया है। और वहीं पे आपको बताना चाहेंगे कि परीक्षा फल प्रकाशन के लिए विश्वविद्यालय ने पूर्व में अनुबंधित एक कंपनी डेटा सॉफ्टवेयर को, जो भी कंपनियां हैं, ठीक है, उन कंपनियों को जिम्मेवारी सौंपी है। अब बात यहाँ यह हो जाती है कि आपकी जो है जानकारियाँ वो वो निकाल पाते हैं या नहीं जिस एजेंसियों का दिया गया। मेरे ख्याल से इन तमाम मुद्दों को लेकर के हटा देना चाहिए और एक नए मुद्दा को गठन करना चाहिए। नए मुद्दा का मतलब दोस्त, यदि आप पार्ट वन व पार्ट टू के विद्यार्थी हैं तो नए सिलसिले तरीके से एग्जाम कंडक्ट करा करके नए तरीके से रिजल्ट दे देनी चाहिए। यदि रिजल्ट भी आता है तो क्या किसी स्टूडेंट पास भी हो सकते हैं, कोई फेल भी किया जा सकता है, क्योंकि डाटा यहाँ पे नहीं है और यूनिवर्सिटी प्रशासन इसकी जो है जिम्मेवारी नहीं ले पाएगा। सीधे वो अपने बातों से मुखर जाएगा, सीधा बोलेगा कि स्टूडेंट जो लिखा था वही हमने आपको रिजल्ट में दिया है, ठीक है। तो यहाँ भी गड़बड़ियाँ हो सकती है, इसलिए सिंपल सी बात यूनिवर्सिटी को समझनी चाहिए। बड़े-बड़े लोग, बड़े-बड़े अधिकारी लोग रहते हैं, उसके बावजूद भी इतनी छोटी सी समझ उन्हें नहीं है, मुझे पता नहीं। तो दोस्तों आपसे निवेदन है कि आप लोग क्या चाहते हो कि जल्द से जल्द रिजल्ट प्रकाशित हो या फिर दोबारा एग्जाम ले और तुरंत रिजल्ट दे। आप कौन सी बातों में सहमति दर्ज करते हैं? आपको इन तमाम मुद्दों को लेकर के आपको विचार करने की आवश्यकता है, एक संगठित होकर के सोचने की आवश्यकता है, तभी आप सभी स्टूडेंट का रिजल्ट आएगा। फिलहाल के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे जो मेंशन किया गया है कि जनवरी महीने में आप सभी स्टूडेंट पार्ट वन व पार्ट टू के विद्यार्थी हैं तो आप सभी का रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन जनवरी महीने में तो कहा गया, लेकिन जनवरी लास्ट लास्ट देगा या कब तक देगा इसकी जो है पुष्टि अभी तक नहीं की गई है। यूनिवर्सिटी तो बार-बार कहता है कि मैं आप सभी स्टूडेंटों को रिजल्ट दे दूंगा और कभी-कभी कहता है कि हमारे पास डाटा नहीं है, पासवर्ड नहीं है, हम कुछ नहीं कर सकते। तो दोस्तों निवेदन है यूनिवर्सिटी से कि आपके पास में ना तो डाटा है ना तो कुछ और है, तो स्टूडेंटों को गुमराह करने का प्रयास ना किया जाए। सिंपल सी बात है, एग्जाम को दोबारा से लिया जाए और दोबारा से रिजल्ट को प्रकाशित किया जाए, स्टूडेंट जो है संतुष्ट हो जाएंगे। मेरे ख्याल से स्टूडेंटों की भी यही मांग होनी चाहिए। आप लोग क्या सोचते हो, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज ज़रूर कीजिएगा। मेरे द्वारा दी गई जानकारी या सलाह आपको कैसा लगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार थे दोस्त, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहले से ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो आपको तहे दिल से धन्यवाद। मिलता हूं दोस्त नेक्स्ट अपडेट के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।